टीम इंडिया के पास mohammedshami, jaspritbumrah, ईशांत शर्मा और उमेश यादव जैसे शानदार फास्ट बॉलर्स की लंबी फौज है। इसी फहरिस्त में कभी जहीर खान, इरफान पठान, जवागल श्रीनाथ और कपिल देव जैसे दिग्गजों के नाम शामिल रहे हैं, जिन्होंने कितनी ही बार अहम मौकों पर टीम इंडिया को जीत दिलाई है। लेकिन क्या आप जानते हैं भारत का पहला तेज गेंदबाज कौन था? अगर नहीं तो चलिए आज जानते हैं भारत के पहले फास्ट बॉलर के बारे में। क्रिकेट की शुरुआत 1877 में हुई, लेकिन भारतीय टीम को सदस्यता मिली 1926 में। इसके छह साल बाद लॉर्ड्स के ऐतिहासिक क्रिकेट ग्राउंड पर टीम इंडिया को अपना पहला मैच खेलने का मौका मिला। सामने थी क्रिकेट की जनक इंग्लैंड की टीम और तारीख थी 25 जून 1932। सीके नायडू की कप्तानी वाली भारतीय टीम का डेब्यू मैच में प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा। बल्लेबाजी काफी लचर रही और टीम को एक सौ अट्ठावन रनों से हार का सामना करना पड़ा। लेकिन इस मैच में एक खिलाड़ी ने काफी प्रभावित किया, वो थे मोहम्मद निसार। निसार वही पहले बॉलर थे जिन्होंने भारत के लिए पहली गेंद फेंकी। निसार ने इस मैच की पहली पारी में इंग्लिश बल्लेबाजों को खूब छकाया और शानदार गेंदबाजी करते हुए पाँच विकेट हासिल किए। निसार ने इस मैच में छह विकेट हासिल किए। उनकी तेज रफ्तार गेंद और शानदार लाइन लेंथ ने इंग्लिश बल्लेबाजों की कमर तोड़ दी थी। इस मैच में निसार ने कई रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए थे। मोहम्मद निसार ने न केवल भारत के लिए पहली गेंद फेंकी, बल्कि भारत के लिए पहला विकेट भी उन्होंने ही हासिल किया। इसके साथ ही पारी में पाँच विकेट लेने का रिकॉर्ड भी सबसे पहले निसार ने ही बनाया। यही नहीं, वो एक समय तक भारत के हाईएस्ट विकेट टेकर बॉलर भी बने रहे। 10 अगस्त 1910 ब्रिटिश इंडिया के पंजाब में पैदा हुए निसार का क्रिकेट करियर ज्यादा लंबा नहीं रह सका। 1936 में उन्होंने अपना आखिरी टेस्ट खेला, क्योंकि इसके बाद टीम इंडिया अगले 10 साल तक कोई मैच नहीं खेल सकी। निसार ने अपने टेस्ट करियर में 6 मैच खेले, जिनमें उनके नाम 25 विकेट दर्ज हैं। उन्होंने 3 बार पारी में 5 विकेट लिए, 90 रन देकर 5 विकेट उनका सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन रहा। निसार ने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में 93 टेस्ट खेले, जिसमें उन्होंने तीन सौ छियानवे विकेट चटकाए। इस दौरान उन्होंने 32 बार पारी में 5 विकेट और 3 बार मैच में 10 विकेट लेने का कारनामा किया। विभाजन के बाद मोहम्मद निसार पाकिस्तान चले गए थे, जहां 11 मार्च उन्नीस को पंजाब के लाहौर में उनका निधन हो गया। निसार के बारे में सी के नायडू ने अपने एक लेख में कहा था कि निसार इंग्लैंड के तेज गेंदबाज हेराल्ड लारवुड से भी तेज है। आज भी माना जाता है कि निसार जैसा तेज गेंदबाज भारत में कभी नहीं हुआ। द्वितीय विश्व युद्ध और भारत के बंटवारे के चलते उनकी उपलब्धियों को भुला दिया गया।